तो नमस्कार दोस्तों मैं संदीप आप सभी का फिर से स्वागत है एक और नई वीडियो में दोस्तों आज किस वीडियो में हम बात करेंगे बीए फ़स्टियर हिंदी सिकेंड माडल पेपर के बारे में आज किस वीडियो में जितने भी कुश्चन होने वाले हैं आपके एक् ली जाए तो आज किस वीडियो में हम बात करने वाले हैं उदस एंकर भट्ट जिसे बिद्ट जितने भी कुश्चन एक्जाम में पूचे जाते हैं जैसा कि आप सब्सक्राविस पूच्च मालूम है तो कुछ न कुछ बता सकते हैं तो उदय संकर्भट जण्म कहा हुआ था नमबर तो बहुत सारे स्टूडेंट का confusion रहता है ठीक है तो इस question का right answer हो जाएगा वो हो जाएगा उत्तर-प्रदेष ठीक है उत्तर-प्रदेष में उद्यसंकर भठ्ट जी का जिन्म हुआ इतावा में इतावा उत्तरप्रदेश ऐसा भी आजए तो आज कहतने फिस्ट क्वेस्ट है कि उद्वेश कोइस्चन जो तो यह कि उधे संकर भत के पितामा का नाम क्या था नंबर एक जटा संकर बी नंबर राम संकर और नंबर है पंडित दुरका संकर तो अब ही आपने इनका question यह था कि इनके पिता का क्या नाम था यहां पर उपर पिता की बात हुई है और यहां पर पिताहमा की बात हुई है तो इस question का right answer हो जाएगा डी नंबर पंडिट दुर्गा संकर भट अब बढ़ते हैं इस question की और इस question यह है कि कुमार संभव में ब्यास जी को किसका आउतार माना गया है नंबर एक विश्नु का बी नंबर कृष्ण का सी नंबर है राम का और डी नंबर है ब्रह्मा का तो कुमार में ब्यास जी को किसक है तो जिन्हां उतार माना गया उनका नाम है विश्नु जी राइट एंसर नंबर हो जाएगा ठीक है विश्नु को माना गया है दोस्तों ने स्कूशन की बात करने से पहले में आप लोगों से रिकुस्ट करूंगा जो स्टुडेंट हमाई चैनल पर पहली बार आएं तो प प्लीज प्लीज उसे वाच जरूर करिए साम को प्रते एक दिन साथ बजे ठीक है अप एक्ट्व रहीएगा ठीक है मेरी क्लास आजाएगी डेली तो आप आई होप आप क्लासेश करेंगे तो कुछ ना कुछ आपको हेल्प जरूर मिलेगी क्वेश्टन पर आते हैं अधान नवे में उद्य संकरभट का जन्म हुआ था अब बात करते हैं इस कोईशन की कि कालिदास को इनमें इनमें कौन प्रणाम नहीं करता था नंबर एक बांड बी नंबर है गेटे ओसी नंबर है रंडी और डी नंबर है इलियट तो दोस्तों मैं आप लोगों से यह कह हो जाते हैं तो इस कोईशन का राइट एंसर हो जाएगा वह जाएगा डी नंबर इलियट ओके निस्ट कोईशन है कि मुद्य संकरभट की प्रथम एकांकी का क्या नाम था नंबर एक समस्या कांत बी नंबर आद यूग और सी नंबर है दस हजार और डी नंबर है धूम कि निस्ट कोईशन यह कि इस तरी का हिर्द एकांकी किसकी है नंबर एक जैनेंद्र बी नंबर है उदय संकरभट और सी नंबर है भ्योने सर और डी नंबर है प्रसाद तो इस तरी का हिर्द जो एकांकी है उसके जो रसनाकार या एकांकी कार है वो है उदय संकरभट जी इ यूज आएगा अब बढ़ते है निश्क्वे और कुमार संपोर में कुमार किसका प्रतिक है कि नंबर की जी का भी नमदर गनेश जी का मनें का सब में देखता है नमबर एक राधनी असकंद गुपत सी नमबर कुबेड नागा और इनमें से कोई नहीं तो कुमार संभव में जो आपने देखते हैं वो देखते हैं कुवेड नागा जीसले राइट अंसर सी नमबर हो जाएगा निश्ट कोईस्टन है कि उद्रश पूछ रहा है कि उधर संकर बट जी मुलता कहां के निवासी थे जर्म की अलग बात हो गई उनिवासी अलग बात हो गई तो नंबर एक मतुरा बी नंबर है राजस्थान सी नंबर गुजरात दी नंबर है अलिगंच तो राइट इस्ट कुश्चन का राइट एंसर हो इसलिए इसका राइट एंसर हो जाएगा सी नंबर ओके अब बढ़ता है नेस्ट कुश्चन के और नेस्ट कुश्चन यह दोस्तों आपके स्रीज में उधर संकर भट की प्रथम एकांकी 10,000 का प्रकासित हुई आपने अभी उपर पड़ा की उधर संकर की प्रथम एकांकी 388 नंबर है 1945 की उधर से एकश्चन का अज का आदमी एकांकी किसकी है थो आई होब लोगों के ला विच्थरी होगा यह दिभी इंद्र अज का आदम की कै कस लिए कि परदे के पीछ एक आंकी संस्कुराः किसकी है नंबर एक भोने सर बी नंबर है सपाल और'M बहन संकर भट औरड नंबर है पंत तो पड़ने के कि बहुत इंपार्टन कोईश्चन यह एक्जाम में कई बार पूंचा जा चुका तो आप इसे स्कीन स्टॉट ले जीजिएगा या फिर अपने नोट डाउन कर लीजिएगा ठीक है जिससे आपको आसानी हो जाए समझने में अब बढ़ते हैं नेस्ट कोईश्चन के और नेस दोस्तो लेकिन आपका जब एक्जाम होगा ऑमार सीट पे ठीक है जिन स्टुडेंट का ऑमार सीट पे एक्जाम होगा फश्चियर वालों का उन्हीं के लिए वीडियो थी तो मैं आपको यह बता दूँ पहले कि निस्ट कोईश्चन की बात करने से पहले मैं कुछ आप लो तो बहुत सारे लेखक मिलेंगे बहुत सारे सबकी अलग अलग कर्तियां मिलेंगे यह नहीं कि सिर्फ उधर संकरभठ्ट या तुल्सवी दास या कबीर दाफ जी के बारे में ही बतायीड़ तो आपको कश्चन को मैंड में सेट अध्यान देना है सही तो नासन आजिक है त सब्सक्राइब करते हैं कि कुमार संभाव एक आंकी में सरस्वति किसे मनाती है इसमें टाइप करने में मानती हो गया तो आप मनाती समझ लीजेगा अब बढ़ते हैं इसका जो राइट हो जाएगा मैं बता दूँ पहले आप लोगों को तो इस ऐसंद्यूमर पारवती किसी ऊत्याओं कि कुमार संभौ का क्या नमबर एक है 1940 बी नमबर ए 1945 और सी नमबर है 1932 और दी नमबर है 1925 तो इस question का right answer हो जाएगा कुमास संभव की रचना वर्स है वो है 1945 1945 इसका द्धान दीजेगा अब बढ़ते हैं नेस question की और नेस question दोस्तों यह है आपके स्थेज में कि ब्यास ने महाभारत को लिखने के लिए किसे लेखक चुना नमबर एक नारज जी को बी नमबर मेहिश जी को और सी नमबर गनेश जी को डिनमबर धनबिर बारती तो जो महाभारत लिखने के लिए जो बहुत सारे इनके मद्वेद आएं वह आये हैं खानल जी को लेकर इसका जो राइट सब्सक्राइब यह कि कुमार संब्धों कि महाराज कुमार्ज bunlar कुमार इंसर नंबर हो जाएगा तो इसकूष्चन का जो राइट एंसर महाराज है वह है चैंद्र गुप्थ जी है इसलिए राइट एंसर सी नंबर हो जाएगा ठीक है कुमा संभो में कांकी की महाराज चंद्रगुप्त जी हैं तो दोफ तो आज किस वीडियो बस इतने कुश्चन कुमा यानि कि आपको मैं बता दूं कि उधर संकर भट से रिलेटेड इतने कुश्चन मुझे मैंने उतने ही आप लोगों को बताएं और भी कुश्चन मैं आड का सकता था लेकिन कुश्चन मुझे नहीं लगे और फिर भी वीडियो लंबी हो जाती अब लोग बहुर होते हैं इसलिए मैंने इंप्वार्टन कुश्चन इसमें करके डाल दी हैं और भी कुश्चन इंसे बेटेड हैं मैं उनको विफसाइट पर टालूंगा तो आप विफसाइट पर पढ़त पाएंगे ठीक हैं तो वीडियो के रसकासर मेरे विफसाइट का लिंक मिल जाएगा जो इस्टूडेंट पहली बार है मैं उनको बता रहा हूं क्योंकि पुरानी स्टूडेंट को फोल है तो आप वह सारे कोईश्चन अच्छेस पढ़िएगा जिसके आपको पूरी हल्प मिलें कोईश्चन और एंसर दोनों मिल जाएंगे ठीक है तो दोस्तों अब आज किस वीडियो बस इतना ही मिलते हैं आपको घिश्री नेस्ट वीडियो में तब तक के लिए थैंक्